Hello friends, good morning to all. This is our YouTube channel तैयारी beginners के। आज है 8 MARCH 2020 important weekly MCQ of March discuss करेंगे। 8 MARCH का पहले जो भी करंट अफेयर्स रहेगा उसे डिस्कस कर लेंगे, फिर उसके बाद जो भी MCQs हैं 2 मार्च से 5 मार्च तक के MCQ हम डिस्कस कर लेंगे। ओके, तो आज की पहली न्यूज़ है, जन औषधि दिवस कब मनाया गया है? तो 7 मार्च 2020 को जन औषधि दिवस मनाया गया है। अगर पूछ लिया जाए तो 8 मार्च को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आज है national women's day. Okay, next question है, GSMA के मोबाइल इकोनॉमी 2020 प्रतिवेदन के अनुसार वर्ष 2019 के अंत तक मोबाइल सेवाओं को प्राप्त करने वाले लोगों की अनुमानित संख्या कितनी हो गई थी? तो 5.2 अरब, वैश्विक जनसंख्या का 67% हो गई थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, BBC world histories magazine द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार greatest leader of all time सम्मान प्राप्त करने वाले भारत में सिख साम्राज्य के 19वीं सदी के शासक कौन थे? तो वो थे महाराजा रणजीत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस शीर्षक की पुस्तक राज्य और जिला स्तर पर किस योजना के तहत अपनाए गए 25 अभिनव पहल का संकलन है? तो वो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का संकलन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, 6 मार्च 2020 को किस शहर में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने प्रतियोगिता कायदा का अर्थशास्त्र के संदर्भ में 5वें राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया है? तो वो आयोजन किया है नई दिल्ली के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे किस विषय के तहत क्षेत्रीय रेलवे विभागों में 1 मार्च से 10 मार्च 2020 तक 10 दिवसीय आयोजन अभियान का आयोजन कर रहा है? तो #ईच फॉर इक्वल, ठीक है, #ईच फॉर इक्वल का आयोजन कर रहा है भारतीय रेलवे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका अभियान ने स्वयं सहायता समूहों द्वारा बनाए गए उत्पादों के विपणन के लिए किस कंपनी के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? अमेजॉन इंडिया पर। अमेजॉन इंडिया के साथ इन्होंने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर कर लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ayurveda medical tourism actualising India's credibility विषय के तहत चौथा वैश्विक आयुर्वेदिक महोत्सव 16 से 20 मई 2020 की अवधि में किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ये कोच्चि में आयोजित किया जाएगा, केरल में है कोच्चि। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो बिमल जुल्का जी को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह भारतीय महिलाएं कौन हैं जिन्हें टाइम पत्रिका ने दुनिया की 100 शक्तिशाली महिलाओं में शामिल किया है? तो वो हैं पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी और स्वतंत्रता सेनानी अमृत कौर।
ओके, वर्ष 1947 के लिए Times women of the year किन्हें चुना गया है? तो अमृत कौर जी, जो कि एक फ्रीडम फाइटर थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1976 के लिए Time women of the year किन्हें चुना गया है? तो इंदिरा गांधी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्डिफ विश्वविद्यालय जो कि ब्रिटेन का विश्वविद्यालय में पढ़ने वाली दो भारतीय लड़कियां कौन हैं जिन्होंने संयुक्त रूप से 2018-19 के लिए प्रथम भारतीय पत्रकार संघ पुरस्कार जीता है? तो वो हैं जननी सूरी और मलिका मल्होत्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय शहर में वर्ष 2020-23 का अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का सत्र आयोजित किया जाएगा? तो ये मुंबई में आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमस्ते ओरछा उत्सव 6 मार्च 2020 को कहाँ शुरू हो गया था? तो कहाँ शुरू किया गया था? ओरछा, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छपछार कुट उत्सव 6 मार्च 2020 को कहाँ शुरू हुआ था? तो ऐजवाल, मिजोरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Meghalayan as उत्सव का पहला संस्करण 7 से 15 मार्च 2020 की अवधि में कहाँ पर होगा? तो ये शिलोंग में होगा, मेघालय के अंदर। अब जो भी न्यूज़ेस फॉर्म हुई उससे पहले जो भी सामान्य ज्ञान है वो उसके क्वेश्चन देख लेते हैं। केंद्रीय सूचना आयोग का गठन कब हुआ था? तो 12 अक्टूबर 2005 को हुआ था। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का योजना का आरंभ हुआ है 22 जनवरी 2015 को। नेक्स्ट है, किस विषय पर उद्यमिता मंच के तत्वाधान में वुमन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2018 दिए जा रहे हैं? तो महिला और उद्यमिता विषय के तहत वुमन ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया अवार्ड 2018 दिए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री जन औषधि योजना का आरंभ कब हुआ? 2014 में हुआ था। ऐतिहासिक राम राजा मंदिर कहाँ पर है? तो ये ओरछा में है, मध्य प्रदेश के अंदर। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब हुई थी? तो 23 जून 1894 में हुई थी। मुख्यालय अगर पूछ लिया जाए तो लुसाने, स्विट्जरलैंड में है। अब नेक्स्ट न्यूज जो देख लेते हैं, जो भी हमारे रिवाइज MCQ है उनको देख लेते हैं। चालू वित्त वर्ष 2019-20 की अप्रैल जनवरी अवधि के दौरान भारत सरकार की कुल प्राप्तियां कितनी है? तो 12.82 लाख करोड़ रुपए की प्राप्तियां हुई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेशिया के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो मोहिद्दीन यासीन जो है मलेशिया के प्रधानमंत्री बने हैं। BRICS chambers of commerce and industry की नई शाखा कौन सी है? तो वो है ब्रिक्स महिलाओं की ब्रिक्स CCI शाखा, जो कि शबाना नसीम के नेतृत्व में बनाई जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने दोहा में तालिबान विद्रोहियों के साथ ऐतिहासिक शांति समझौते पर हस्ताक्षर किए ताकि शांति के बदले में अफगानिस्तान से अपने सैनिकों को पूरी तरह से वापस लिया जा सके? तो अमेरिका ने तालिबान विद्रोहियों के साथ ऐतिहासिक शांति समझौते पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी की CSR पहल के तहत किस सरकारी कंपनी ने राष्ट्रीय खेल विकास कोष में 1 करोड़ रुपए का योगदान दिया है? तो security printing and minting corporation of India ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा कि सुपोषित मां अभियान की शुरुआत की है, तो कहाँ की है?
कोटा गुजरात में। अब कोटा गुजरात ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ये गलत है, गुजरात यहाँ रहेगा राजस्थान। ओके, कोटा राजस्थान के अंदर है, गुजरात में नहीं। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी ने सुसोमित माँ अभियान की शुरुआत कहाँ पर की है? कोटा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के तहत नया प्रस्तावित प्राधिकरण कौन सा है? तो वो है केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2020 के अनुसार वह भारतीय कौन है जो दुनिया में 9वें सबसे अमीर व्यक्ति हैं? तो वो है मुकेश अंबानी जी। इनकी संपत्ति है 67 अरब अमेरिकी डॉलर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हुरून ग्लोबल रिच लिस्ट 2020 के अनुसार दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? वो है जेफ बेजोस। इनकी 140 अरब अमेरिकी डॉलर की संपत्ति है। ओके, सेबी के अध्यक्ष कौन है जिनका महीने का कार्यकाल विस्तार कर दिया गया है? तो वो है अजय त्यागी जी। सेबी का हेडक्वार्टर मुंबई में है, तो ये आपको याद रखना है। अनुवाद के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 के विजेता कौन बने? तो वो बने केवी जयश्री। ये मलयालम उपन्यास नीलम फुतुमलरन्ना नाल का तमिल में इन्होंने अनुवाद कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम साधनी सदगुरु त्यागराज पुरस्कार के विजेता कौन है? तो वो है वायलिन वादक एम चंद्रशेखरन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने घोषणा की कि वह 1 मई 2020 तक एकल उपयोग वाले प्लास्टिक से मुक्ति पाने के लिए तैयार है? तो महाराष्ट्र सरकार ने घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की विधानसभा ने घोषणा की कि वह वर्ष 2019 में विधायकों के लिए सर्वश्रेष्ठ विधायक पुरस्कार देना आरंभ कर देगी? तो गुजरात सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया गया है। शून्य भेदभाव दिवस भी 1 मार्च को ही मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह बल कौन सा है जिसने सावित्रीबाई फुले पुणे विश्वविद्यालय में रक्षा एवं सामरिक अध्ययन विभाग में एक चेयर ऑफ एक्सीलेंस की स्थापना करने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करके शैक्षिक सहयोग में प्रवेश कर लिया है? तो वो है भारतीय वायु सेना। और सावित्रीबाई फुले पुणे विश्वविद्यालय से आपको याद रखना है, इन्होंने विश्वविद्यालय खेलो इंडिया के गेम्स भी जीते हुए हैं, 7 स्वर्ण पदक जीते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 मार्च 2020 को कहाँ सामाजिक अधिकारिता शिविर का आयोजन किया गया था? तो प्रयागराज उत्तर प्रदेश में इसका आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे ने किस स्थान पर अपना पहला रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स शुरू किया था? तो आसनसोल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 मार्च 2020 में कहाँ पूसा कृषि विज्ञान मेले का उद्घाटन किया गया है? तो दिल्ली के अंदर इसका उद्घाटन किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजनीति के लिए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पुरस्कार 2020 के विजेता कौन बने? तो ये बने सर्बानंदा सोनोवाल और ये असम के मुख्यमंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह राज्य सरकार कौन सी है जिसे भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने सस्ते दामों में कृषि उपकरण उपलब्ध कराने के लिए 6 केंद्रों के निर्माण के लिए एक सहमति पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो वह सरकार है त्रिपुरा, ये मनुक्षेत्र धलाई जिला में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली बार किस शहर में पेंशन अदालत दिल्ली से बाहर आयोजित किया जा रहा है? तो वो जम्मू कश्मीर के अंदर ये आयोजित किया जा रहा है। विश्व दुर्लभ बीमारी दिवस 2020 के लिए थीम क्या रहा था? तो रिफ्रेम रेयर ये थीम रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व श्रवण दिवस 3 मार्च 2020 को मनाया गया, जिसकी थीम क्या रही? तो hearing for life, don't let hearing loss limit you. Okay, next question है, विश्व वन्यजीवन दिवस भी 3 मार्च को मनाया गया, इसके लिए थीम क्या रही थी? तो sustaining all life on earth. Next question है, इंडिया वेंचर कैपिटल रिपोर्ट 2020 के अनुसार भारतीय उद्यम पूंजी उद्योग द्वारा वर्ष 2019 में निवेश की गई राशि कितनी है? तो वो है 10 अरब डॉलर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडस्ट्री 4.0 इनोवेशन एंड प्रोडक्टिविटी विषय के तहत 19वीं विश्व उत्पादकता परिषद 6 मई से 8 मई 2020 तक किस शहर में आयोजित की जाएगी? तो ये बैंगलोर में आयोजित की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक ने कोविड-19 विषाणु के प्रकोप से लड़ने के लिए एशिया और प्रशांत क्षेत्र में विकासशील देशों की मदद करने के लिए कुल कितनी राशि प्रदान करने की घोषणा की है? तो 4 लाख डॉलर की राशि प्रदान करने की घोषणा कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा प्रौद्योगिकी में नवाचार श्रेणी में 10वें एजिस ग्राहम बेल पुरस्कार के विजेता कौन है? तो वो है सिंपली लर्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य, गैंगेटिक डॉल्फिन और घड़ियाल की 75% आबादी के लिए घर को पर्यावरण संवेदनशील क्षेत्र के रूप में घोषित किया है, जो किस राज्य में स्थित है? तो वो है मध्य प्रदेश में। उड़ते समय वाईफाई सेवाएं प्रदान करने वाला भारत का पहला विमान कौन सा है? तो वो है बोइंग 787-9 विमान। तो ये किसका विमान है? तो ये है विस्तारा एयरलाइंस का विमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनतम FIH विश्व रैंकिंग में भारतीय पुरुष हॉकी संघ का स्थान कितना है? तो वो है चौथा और 2003 के बाद ये सर्वोत्तम स्थान पर आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवीनतम FIH विश्व रैंकिंग में पुरुष हॉकी संघ श्रेणी में शीर्ष स्थान किसका है? तो वो है बेल्जियम का, उसके बाद है कूकाबुरास और नीदरलैंड्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2005 के राफेल नडाल के बाद से लैटिन अमेरिका के क्ले कोर्ट गोल्डन स्विंग पर सबसे कम उम्र के विजेता कौन है? जब अब इन्होंने क्या किया, सैंटियागो खिताब जीत लिया है। तो ये है थियागो सुबोध वाइल्ड और ये ब्राज़ील के हैं और ये 19 वर्ष के हैं। राफेल नडाल के बाद ये पहले व्यक्ति हैं जो इतने कम उम्र के हैं और इन्होंने सैंटियागो खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के दरवाजे पर डीजल पाने के लिए नए मोबाइल एप्लीकेशन का नाम क्या है? तो वो है हम सफ़र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2 मार्च को किस राज्य मंत्रिमंडल ने लोकायुक्त विधेयक 2020 को मंजूरी दे दी है, जिसमें 4 सदस्य हैं, अध्यक्ष उच्च न्यायालय है और सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं? तो ये है पंजाब सरकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने द्वार प्रदय योजना आपकी सरकार आपके द्वार योजना शुरू की है? तो मध्य प्रदेश सरकार ने द्वार प्रदय योजना का प्रारंभ कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नया विस्फोटक शोधक यंत्र कौन सा है जो DRDO की पुणे की हेमरल प्रयोगशाला और IISc Bangalore द्वारा विकसित किया गया है? तो वो है राइडर एक्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनौषधि सप्ताह कब से कब तक मनाया गया? तो 1 मार्च से 7 मार्च तक जनौषधि सप्ताह मनाया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिच सॉल्यूशंस एजेंसी के अनुसार वित्त वर्ष 2019-20 में भारत का वास्तविक जीडीपी वृद्धि या आर्थिक वृद्धि दर कितनी रही है? तो वो रही है 4.9%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India railway catering and tourism corporation के परिचालन के लिए पश्चिमी रेलवे से किस लग्जरी ट्रेन का कार्यभार संभाला है? तो गोल्डन चैरियट ट्रेन का कार्यभार संभाल लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च भार प्रबंधन के लिए नवाचार के लिए smart city empowering India award 2019 का विजेता कौन है? तो वो है TSS PDCL। Okay, next question है, नई दिल्ली में 2 मार्च 2020 को वर्ल्ड मार्केटिंग समिट इंडिया 2020 द्वारा दिए गए कोटलर अवार्ड में emerging woman CEO of the year पुरस्कार की विजेता कौन है? तो वो है तानिया सूद और ये है हाउस ऑफ आयनात की CEO। Next question है, ओडिशा साहित्य अकादमी के आतिवाड़ी जगन्नाथ दास पुरस्कार के विजेता कौन बने हैं? तो वो बने हैं बिना पानी मोहंती और ये उड़िया लेखक और कवि हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश महारानी एलिजाबेथ द्वितीय द्वारा दिए गए 128वें Commonwealth points of the light awards के विजेता कौन है? तो वो हैं जादव पायेंग, असम के जोराहट जिले में रहने वाले 57 वर्षीय पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठी रंगमंच के क्षेत्र में योगदान दिए जाने वाले महाराष्ट्र सरकार के पुरस्कार का नाम क्या है जो प्रसिद्ध अभिनेता के नाम पर रखा जाएगा? तो स्वर्गीय श्री राम लागू। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अराकू उत्सव का समापन 1 मार्च 2020 पर कहाँ पर हुआ था? तो अराकू उत्सव विशाखापट्टनम जिला आंध्र प्रदेश में हुआ था। तो क्वेश्चन ऐसे भी बन सकता है, अराकू उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो आंध्र प्रदेश के अराकू घाटी में, विशाखापट्टनम जिला में। ओके, तो ये था हमारा आज का वीकली MCQ का बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिए। आप हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिए, आप हमारे टिकटॉक हेलो ऐप पर भी फॉलो कर सकते हैं, शेयरचैट डेली मोशन और ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको खबरी ऐप पर फॉलो भी करना है और वहाँ से ऑडियो रिवीजन भी करना ही है। और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए जिससे जो PDF होते हैं वीडियोस की वो आपको मिल जाते हैं वहाँ से आसानी से। ओके, तो आप अपने सपनों का ख्याल रखिए, बहुत अच्छे से अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, अपने परिवारजनों का ख्याल रखिए, आगे बढ़ते रहिए जब तक आपको सफलता नहीं मिल जाती, और निरंतर प्रयास करते रहिए जब तक आप हार मत मानिए। अपने मन में हमेशा जुनून रखिए, हासिल कर लेंगे मुकाम अपना, तभी चैन से बैठेंगे। ठीक है, thanks for watching.